अर्थ विवस्ता में आई आर्थिक मंदी ने पहले ही हजारों लोगों को घर बैठने पर मजबूर कर दिया था कि अब बेरोसकारी की समस्या और बढ़ने वाली है क्योंकि देश की दिगज आईटी कंपनी इनफोसेस भी अब करमचारियों की छटनी करने वाली है वहीं दूसरे तरफ खस्ताहाल PSNL का बकाया भी लाखों लोगों के रूसकार पर ग्रहन लगा सकता है एक रिपोर्ट देखिए की है कंपनी को इतना मुनाफ़क हुआ नहीं जितना दिखाया गया है इस मामले को अभी ज्यादा दिन वीते भी नहीं थे कि अब IT कंपनी फिर चर्चा में है वहीं कंपनी JL3, JL4 और JL5 बैंड में काररत 2-5 पीसली करमचारियों को बाहर करेगी इस हिसाब से इन बैंड में काररत 4,000 से लेकर 10,000 करमचारियों पर असर पड़ेगा कंपनी इस सतिमाही में कुल 12,200 करमचारियों को बाहर करने जा रही है आपको बता दे कि हाल ही में विश्व की प्रमुक आइटी कंपनी कंपनी करने की खोशना की थी वैसे जहां इनफोसिस शटनी करने के मूट में है तो वहीं खस्ता हाल BSNL के बकाई के चलते भी एक लाख लोगों की रोसी रोटी मुश्किल में है दरसल BSNL पर 20,000 करोड रुपए का बकाया है और ये बकाया BSNL को सपोर्ट सर्वेस या समान मुहया कराने वाली छोटी बड़ी कंपनीयों का है BSNL अपने दम पर इसे चुकाने की हालत में नहीं है और सरकार इस दिश्चा में उदासीन बनी हुई है ऐसी सूरत में ये कंपनियां कामगार कम करने को मजबूर है यानि साफ है कि आने वाले दिनों में बेरोजगारी कई रुकॉर्ट बनाने वाली है DB Life के रिपोर्ट